जैव विविधता से परिपूर्ण हमारी धरती सदैव रचनात्मकता का संदेश देती है और इस रचनात्मकता से मनुष्य नई खोजों, आविष्कारों और अनुसंधानों द्वारा विकास के मार्ग पर बढ़ता जाता है। इस तरह धरती की सुंदर जैव विविधता का मानवीय विकास से गहरा संबंध है। इसलिए जैव विविधता के संरक्षण से मानव न केवल प्रकृति का सम्मान करता है, बल्कि वह स्वयं भी अपने भविष्य को संवारता है। ये बातें डॉक्टर ए.पी.जे. अब्दुल कलाम ने कही थीं। अगर कहीं दूर किसी दूसरे सौरमंडल या आकाशगंगा से कोई एलियन हमारे ग्रह पृथ्वी पर आकर भ्रमण करे तो सबसे पहले जो बात उसको आश्चर्यचकित करेगी वह शायद हमारे पृथ्वी की विशाल जैव विविधता ही होगी। Biological diversity शब्द का इस्तेमाल सबसे पहले नॉर्से और मैकमैनस ने 1980 में किया था। प्राकृतिक और पर्यावरण संतुलन को बनाए रखने में जैव विविधता की भूमिका को देखते हुए संयुक्त राष्ट्र संघ की पहल पर हर साल 22 मई का दिन इंटरनेशनल डे फॉर biodiversity माने अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस के तौर पर मनाया जाता है। इस साल जैव विविधता दिवस का मुख्य विषय है we are part of solution, माने हम समाधान का हिस्सा हैं। गौरतलब है कि जैव विविधता को बचाए रखने और नष्ट करने में हम इंसानों की सबसे बड़ी भूमिका है। विकास और निर्माण की इस आपाधापी में जैव विविधता को बचाए रखना बहुत बड़ी चुनौती है। हालांकि हम ही जैव विविधता रूपी छतरी को कमजोर करके विकट समस्या उत्पन्न कर रहे हैं और कमाल की बात है कि हम ही इस समस्या का समाधान भी ठोस कदम उठाकर कर सकते हैं। महात्मा गांधी ने एक बार कहा था कि पृथ्वी में देने की इतनी क्षमता है कि वह सबकी जरूरतों को पूरा कर सकती है, लेकिन पृथ्वी मनुष्य के लालच को नहीं पूरा कर सकती। वैज्ञानिक लंबे अरसे से चेताते आ रहे हैं कि प्रकृति से छेड़छाड़ का यही हाल रहा तो भविष्य में विभिन्न प्रजातियों के नामो निशान मिटने के साथ साथ पृथ्वी से इंसानों का भी सफाया हो जाएगा। पारिस्थितिकी तंत्र में संतुलन के लिए सभी वन्य प्रणाली प्राणियों का संरक्षण बेहद जरूरी है, अन्यथा किसी भी एक वन्य प्राणी के विलुप्त होने पर पूरी संरचना धीरे धीरे बिखरने लगती है। क्योंकि पारिस्थितिकी तंत्र में विभिन्न जीव एक दूसरे पर निर्भर हैं, इसलिए अन्य प्राणियों की विलुप्ति से हम मनुष्यों पर भी इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। इसलिए जैव विविधता के संरक्षण के लिए सरकार के साथ साथ नागरिकों को भी आगे आना होगा। इसका संरक्षण हम सभी पृथ्वीवासियों का सामूहिक उत्तरदायित्व है। चलिए दोस्तों, Quoraflix पर आज के इस वीडियो में इतना ही। जानकारी आप तक पहुंचती रहे उसके लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और फेसबुक पेज को लाइक कर लें। साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के बीच इस वीडियो के लिंक को शेयर भी करें। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक keep searching for knowledge and try to be a kind person.